Welcome to Hamara Careers360। आज हम लोग बात करने वाले हैं वर्कशॉप न्यू सिलेबस के बारे में, जो कि 2023 में लागू किया गया है। और ये जो वीडियो है वो सभी डिप्लोमा इंजीनियरिंग स्टूडेंट के लिए है। तो इसमें चलिए हम लोग देखते हैं, हम लोग फर्स्ट देखते हैं कि इसमें कौन-कौन सा सिलेबस जो फर्स्ट सेमेस्टर में हम लोग को पढ़ना है और कितने यूनिट है। तो यूनिट की अगर हम लोग बात करें तो 5 यूनिट में इसको डिवाइड किया गया है, 5 यूनिट रखा गया है, जिसमें से फर्स्ट यूनिट में जनरल वर्कशॉप प्रैक्टिस है, यानी कि वर्कशॉप के ऊपर में जनरल हम लोग प्रैक्टिस क्या-क्या करते हैं, सेफ्टी प्रिकॉशन हो गया, फायर से रिलेटेड हम लोग का स्टडी करना है, सेफ्टी रूल क्या है, सेफ्टी टूल क्या है। तो इसमें हम लोग जनरल वर्कशॉप प्रैक्टिस के अंदर में हम लोग देखेंगे, यूनिट 1 के अंदर में ये सारी चीज़ों को हम लोग को रखा गया है। यूनिट 2 की अगर बात करें, Fitting सेक्शन, Fitting सेक्शन में है ये हमारा पहले भी सिलेबस में था और इस बार भी सिलेबस में है। तीसरा यूनिट की अगर हम लोग बात करें, प्लम्बिंग, प्लम्बिंग जो है ये हमारा सेकेंड यूनिट में पहले था, अभी इसको क्या किया, फर्स्ट सेमेस्टर के अंदर में लाया गया है, यानी कि सेकेंड सेमेस्टर से इसको हम लोग को फर्स्ट सेमेस्टर में लाया गया है। फोर्थ यूनिट की अगर हम लोग बात करें, फोर्थ यूनिट में है मेटल ज्वाइनिंग। मेटल ज्वाइनिंग भी जो है वो हमारा सेकेंड सेमेस्टर में था, इसको फर्स्ट सेमेस्टर में इंक्लूड किया गया है। फिफ्थ यूनिट की अगर हम लोग बात करें, कारपेंट्री शॉप, कारपेंट्री शॉप जो था पहले भी फर्स्ट सेमेस्टर में था, इस बार भी फर्स्ट सेमेस्टर में ही रखा गया है। तो चलिए हम लोग आगे देखते हैं और आज हम बात करने वाले हैं यूनिट 2 के बारे में, Fitting shop. Fitting shop के ऊपर में हम लोग देखेंगे कि इसमें Fitting shop में जो है क्या-क्या टूल्स आज हम लोग Introduction देखेंगे और नेक्स्ट क्लास में हम लोग जो है इससे डिटेल में देखते हैं। तो चलिए हम लोग Fitting सेक्शन की अगर हम लोग बात करें तो Fitting सेक्शन में एक्चुअली होता क्या है। Fitting सेक्शन जो है एक मेटल रिलेटेड जॉब को हम लोग क्या करते हैं, दो मेटल अलग-अलग मेटल को आपस में जोड़ करके उसको फिक्सिंग करने का काम करते हैं, यानी कि मेल और फीमेल जो अलग-अलग पार्ट है उसको हम लोग आपस में जोड़ने का काम करते हैं। ये जो Fitting सेक्शन में सारा जो है हम लोग को मेटल के ऊपर वर्क करना पड़ता है। आप लोग ये पिक्चर में देख रहे होंगे, ये एक पिक्चर का लेआउट है और उसके साथ-साथ में जो इस जो है आप लोग देख रहे हैं कि एक साइड में मशीन है, दूसरे साइड में भी मशीन है और बीच में एक वे रखा गया, रास्ता रखा गया है जो कि हम लोग मशीन के पास आसानी से पहुंच सकें। और एक ऐसा अरेंज, अरेंज किया गया है ताकि जो लोग, जो स्टूडेंट वहाँ पे हम लोग वर्क करेंगे उसको आसानी हो, कोई भी मशीन को ऑपरेट करने के लिए, कोई मशीन या टूल्स को हम लोग को आसानी से ऑपरेशन कर सकें, आसानी से सारा चीज़ हम लोग कर सकें। तो हम लोग देखिए आगे में इस इस पोर्शन में देखिए आप लोग को मिल रहा है Fitting सेक्शन है, जिसमें हमारे पास देख रहे हैं हम लोग इस पिक्चर में हम लोग देख पा रहे हैं कि बेंच वाइज जो है वो बेंच के साथ अटैच है। तो आज जो Fitting सेक्शन में हम लोग बात करने वाले हैं फिट, फिटर के ऊपर, ये एक्चुअली होता क्या है, तो चलिए इसको हम लोग देखते हैं कि ये कैसे वर्क करता है Fitting सेक्शन के ऊपर में। तो Fitting सेक्शन जो है ये कहाँ से आया है, कैसे इसका यूज है, इस पे जो बेंच जो अटैच रहता है वो बेंच कैसे वर्क करता है, इसी के बारे में हम लोग आज बात करने वाले हैं। तो देखिए यहाँ पे दिया है fitting shop. Fitting term is related to assemble of part after bring the dimension और shape to the required size of और from in order the source of necessary fit. The operation required for the same are usually carried out on a workbench. Hence the term bench work is added with the name fitting. यानी कि जो बेंच वर्क जो इसके ऊपर हम लोग वर्क कर रहे हैं वो जो कहाँ फिक्स रहता है, वर्क बेंच के ऊपर में, जो कि हम लोग जिसको क्या बोलते हैं, Fitting बोलते हैं। नेक्स्ट देखिए यहाँ पे the work, the bench work and fitting play in important role of engineer. यानी कि जो Fitting सेक्शन जो है सभी इंजीनियर के लिए एक बहुत ही इम्पोर्टेंट रोल रहता है। ये क्या करता है कि इंडस्ट्रियल एरिया में क्या करता है, बहुत ही इसका ज़रूरत है। और हम लोग ये कह सकते हैं कि आज के डेट में ऑटो ऑटोमेटिक जो मशीन जो हम लोग आज के डेट में यूज हो रहा है, तो उस उससे रिलेटेड जो भी मशीन हम लोग को प्रोडक्शन करके दे रहा है, लेकिन उसके साथ साथ जहाँ पे हम लोग को अलग अलग तरह का पैटर्न ड्रॉ करना होता है या फिर अलग तरह का हम लोग को मैनुअली वर्क करना पड़ता है, तो उस केस में जो है Fitting सेक्शन का बहुत ज़रूरत पड़ता है इंडस्ट्रियल एरिया में, कंपनी लाइन में, या फिर हम लोग कोई भी जहाँ पे हम लोग को प्रोडक्शन हो या फिर डिफरेंट तरह का हम लोग मेटल के ऊपर में डिजाइन बनाएँ, तो उस केस में हम लोग को एक फिटर और Fitting सेक्शन का बहुत ज़रूरत पड़ता है। ठीक है, ये क्या करता है कि इसमें गुड एक्यूरेसी को मेंटेन करना होता है, जो कि हम लोग एक फिटर ही उस चीज़ को कर पाएगा। यानी कि जो Fitting सेक्शन में वर्क करता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, फिटर बोलते हैं। जो, जो पर्सन वहाँ पे वर्क कर रहा होता है उसको हम लोग क्या बोलेंगे, फिटर बोलेंगे। और जो ऑपरेशन वो कर रहा होता है उसको बोलते हैं क्या, Fitting ऑपरेशन। ठीक है, नेक्स्ट Fitting टूल। हम लोग बात करने वाले हैं Fitting टूल के ऊपर में कि वर्कशॉप के अंदर में कौन-कौन तरह का ऑपरेशन या कौन-कौन सा Fitting टूल्स यूज होता है। ठीक है, तो इसमें हम लोग देखिए फर्स्ट क्या है, वर्क होल्डिंग डिवाइस टूल। इसमें हम लोग क्या करते हैं, होल्डिंग डिवाइस टूल के बारे में हम लोग देखेंगे। सेकंड हम लोग का क्या है, स्ट्रैकिंग टूल। थर्ड है कटिंग टूल। फोर्थ है मार्किंग टूल। फिफ्थ है क्लैंपिंग टूल और नेक्स्ट है मेजरिंग टूल। तो ये जितने तरह का टूल्स यूज हमारे Fitting सेक्शन के ऊपर में होता है उसको हम लोग देखेंगे और इसको हम लोग डिटेल आउट में पढ़ेंगे, जो कि हम लोग नेक्स्ट क्लास में हम लोग देखने वाले हैं। ठीक है, तो चलिए आपको अगर मेरा सेशन अच्छा लगा होगा तो आप लाइक और सब्सक्राइब करें और हमारे साथ जुड़ के पूरा न्यू सिलेबस का क्लास को कंटिन्यू करके अपना अच्छे से तैयारी करें। Thank you for watching Hamara Careers360.